नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, मैं डॉक्टर निधि गर्ग आज कम्युनिटी हेल्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम यहाँ पर मानव शरीर रचना एवं क्रिया विज्ञान अर्थात ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के कुछ प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स लेकर के उपस्थित हुए हैं। अभी तक हमने काफ़ी सिस्टम्स के बारे में पढ़ा है, जैसे कि digestive system, skeletal system, respiratory system, excretory system आदि। आप जानते ही हैं मानव शरीर हमारा कई संस्थानों, तंत्रों को अर्थात सिस्टम्स को मिलाकर के बना हुआ है और इन सभी तंत्रों की अपनी एक अलग विशेषता है और एक अपना अलग प्रकार का ये कार्य करते हैं। ये सभी साथ में कार्य करते हैं तभी हम अच्छे से काम कर पाते हैं। तो इसी कड़ी में आज हम एक नया सिस्टम, Reproductive System, प्रजनन तंत्र लेकर यहाँ पर उपस्थित हुए हैं, जिसके बारे में आज हम कुछ जानेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि जीवन जो है किसी भी जाति का या प्राणी का तभी आगे बढ़ सकता है जब वह अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं। जिस प्रक्रिया द्वारा जीव अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं उसे प्रजनन अर्थात रिप्रोडक्शन कहते हैं। प्रजनन सजीवों का अर्थात जितने भी जीवित प्राणी हैं उनका सर्वप्रमुख लक्षण है। इस पृथ्वी पर जीव जातियों की संतता प्रजनन के फलस्वरूप ही संभव हो सकती है। इस प्रकार प्रजनन वह प्रक्रम है या वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा जीव अपनी ही जैसी अन्य उर्वर संतानों की उत्पत्ति करता है और इस प्रकार अपनी संख्या में वृद्धि कर अपनी जाति के अस्तित्व को बराबर बनाए रखकर उसे विलुप्त होने से बचाता है, अर्थात अपने आप को विलुप्त होने से बचाता है, अपनी एक नई संतति उत, उत, उत्पन्न करता है जिसकी वजह से उसका अस्तित्व इस संसार में बना रहे। निर्जीवों में यह प्रजनन क्रिया नहीं होती है। तो सृष्टि ने सभी जीवों में, अलग-अलग जीवों में प्रजनन की व्यवस्था अलग-अलग की है। जैसे आप जानते हैं अमीबा एक एक कोशिकीय जीव है या बैक्टीरिया है जिसमें अलैंगिक जनन अर्थात एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। वह अपने आप ही अपने दो हिस्सों में बंट करके अपना रिप्रोडक्शन करता है। बहुकोशिकीय जीव जैसे कि मानव है या पशु पक्षी हैं, उनमें यह प्रजनन जो है लैंगिक अर्थात सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, अतः इसमें माता-पिता दोनों के अनुवांशिक गुण उसमें पहुंचते हैं। स्त्री एवं पुरुष दोनों की जनन अंगों की रचना तथा कार्य अलग-अलग होते हैं। और यहाँ पर हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि हम Reproductive System के बारे में बात कर रहे हैं कि यह मनुष्य में स्त्री और पुरुष दोनों में अलग-अलग होते हैं, उनके कार्य अलग होते हैं। उनकी तो जानकारी हमें लेनी ही है, लेकिन क्यों लेनी है ये भी हमें पता होना चाहिए, क्योंकि एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते आपको जिस एरिया में आप काम करेंगे, जिस क्षेत्र में आप काम करेंगे या आप काम कर रहे हैं, ख़ास तौर से ग्रामीण इलाकों में वहाँ पर लोग अभी भी खुलकर अपनी यौन समस्याओं के बारे में बात नहीं कर पाते हैं। अभी भी लोगों को शर्म आती है तथा वह तरह तरह की भ्रांतियों का शिकार हो जाते हैं। ख़ास तौर से महिलाएँ जो कि अपने स्वास्थ्य की, ख़ास तौर पर हम बोलें तो प्रजनन अंगों के स्वास्थ्य, उनकी स्वच्छता और बीमारियों को नज़रअंदाज करती हैं, जिसका परिणाम लंबे समय के बाद उन्हें गंभीर बीमारियों में भुगतना पड़ता है। महिलाएँ अक्सर अपने परिवार की देखभाल की प्राथमिकता में अपना ख्याल नहीं रख पाती हैं और हम कहें तो महिलाओं की कमज़ोर सामाजिक स्थिति, गरीबी, अस्पतालों में स्त्री रोग चिकित्सकों और संबंधित सुविधाओं की कमी और जो हमारे स्वास्थ्यकर्मी हैं उनको भी इन बीमारियों के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं होती है, जिसकी वजह से वह महिलाओं की और पुरुषों की भी कोई मदद नहीं कर पाते हैं। इसलिए आपको यहाँ पर प्रजनन तंत्र के बारे में कुछ जानकारी लेना आवश्यक है, जिससे कि आप इन लोगों की मदद कर पाएँ। और जैसे अभी हम आपसे बात कर ही रहे हैं तो इसमें यह भी है कि जो पुरुष हैं वह भी अपने यौन संबंधित बीमारियों के बारे में बात करने से हिचकिचाते हैं और जो महिलाएँ हैं वह ख़ास तौर से पुरुष डॉक्टरों से बात नहीं करना चाहती हैं। और क्योंकि यहाँ पर पुरुष और महिला दोनों ही अपने यौन अंगों से संबंधित बीमारियों को छिपाते हैं, उनका सही ज्ञान ना होने की वजह से अज्ञानता के कारण और परंपरागत जो धारणाएँ हैं, भ्रांतियाँ हैं, उनके कारण वे गंभीर बीमारियों का या गंभीर व्याधियों का शिकार हो जाते हैं, जिनसे आप अपने सही ज्ञान से उनको इन भ्रांतियों से मुक्ति दिला सकते हैं। तो आइए हम अब इस प्रजनन तंत्र के विषय में कुछ बात जानते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि प्रजनन क्या है। जैसा भी हम आपसे चर्चा कर रहे थे कि जिस प्रक्रिया द्वारा जीव अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं उसे प्रजनन अर्थात रिप्रोडक्शन कहते हैं। प्रजनन तंत्र, जीव के सभी प्रजनन अंगों को सम्मिलित रूप से प्रजनन तंत्र Reproductive System कहते हैं। नर केवल शुक्राणु अर्थात स्पर्म्स उत्पन्न करते हैं, मादा जो फीमेल्स हैं वह केवल अंडाणु ओवम उत्पन्न करती हैं। मानव में जनन अंग मादा में 12 से 13 वर्ष की उम्र में तथा नर में 15 से 18 वर्ष की उम्र में प्राय क्रियाशील हो जाते हैं तथा अनेक परिवर्तन आते हैं। ऐसे परिवर्तन जब हम फीमेल्स की बात करते हैं तो उनमें प्राय वक्ष तथा जनन अंगों पर बाल उगने तथा नर में दाढ़ी एवं मूछें आने से दिखाई देते हैं। सबसे पहले बात करेंगे स्त्री प्रजनन तंत्र, फीमेल Reproductive System की। स्त्री के प्रजनन अंगों का मुख्य कार्य उर्वरण के लिए अंडाणु उत्पन्न करना अर्थात फर्टिलाइजेशन के लिए आपका अंडाणु ओवम को उत्पन्न करना तथा विकसित होने वाले गर्भ को धारण करना है। महिला प्रजनन तंत्र दो भागों का बना होता है। पहला है बाह्य जनन अंग, जो कि आप बाहरी तौर पर देख सकते हैं। दूसरा है आंतरिक जनन अंग।
सबसे पहले बात करते हैं स्त्री बाह्य जनन अंग की। इसमें शामिल है भग्नाशय, वल्वा जिसे हम कहते हैं। तीन द्वार होते हैं, मूत्र द्वार, योनि द्वार और गुदा द्वार। तीसरा है भग्न शिश्न या योनिलिंग जिसे क्लाइटोरिस बोलते हैं, और चौथा है पेरिनियम। जैसे आप इस चित्र में देख सकते हैं, भग्नाशय जो वल्वा आप देख सकते हैं, योनि द्वार देख सकते हैं, मूत्र द्वार देख सकते हैं, गुद द्वार देख सकते हैं, और एक बीच में हाइमन जिसे हम योनिच्छद बोलते हैं वह भी आपको इसमें दिखाई दे रहा होगा। भग्नाशय, यह जनन तंत्र का बाहरी हिस्सा है। यह ज़्यादातर त्वचा की दोहरी परतों से बना होता है। इस हिस्से का मुख्य काम योनिक है, यानी संभोग के समय शिश्न और वीर्य को समाहित करना। भग महिला जननेंद्रियों का वह हिस्सा है जो बाहर से दिखाई देता है। योनि मुख को दोनों ओर से सुरक्षित करने के लिए इसमें त्वचा की छोटी और बड़ी होंठ जैसी आकृतियाँ होती हैं। योनिच्छद या हाइमेन योनि द्वार को ढकने वाली पतली झिल्ली नुमा आवरण है। यह घुड़सवारी करने, साइकिल चलने, व्यायाम करने से भी फट सकता है, इसलिए इसे कौमार्य का प्रतीक नहीं माना जाता। पहले यह भ्रांति थी कि यदि यह किसी स्त्री में उपस्थित है तो वह कौमार्य, उसका हम मानते थे कि यह कौमार्य है अर्थात कुंवारी है, लेकिन ऐसा सही नहीं है, क्योंकि आजकल के टाइम में या पहले भी ये घुड़सवारी करते हैं लड़कियां, जैसे साइकिल चलाती हैं, व्यायाम करती हैं, तो उससे भी फट जाती है। यह ज़रूरी नहीं है कि सब सबसे पहले संभोग करने पर ही यह फटती है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। मूत्रमार्ग क्लाइटोरिस के ठीक नीचे भग के ऊपर खुलता है। आइए अब बात करते हैं स्त्री के आंतरिक प्रजनन अंगों की। इसके मुख्य अंग हैं अंडाशय, ओवरीज, डिंब वाहिनियाँ, फैलोपियन ट्यूब्स, गर्भाशय, यूट्रस, योनि, वेजाइना। जैसा आप चित्र में देख सकते हैं, अंडाशय जो ओवरीज हैं दोनों तरफ हैं, फैलोपियन ट्यूब्स जो आपको पतली नली नुमा जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है वह आपकी डिंबवाहिनियाँ हैं या अंडवाहिकाएँ हैं। तीसरा गर्भाशय जो कि आप एक बीच में देख सकते हैं, सबसे बीच में जो है वह गर्भाशय है, और नीचे जो है आप पतली नली सी जो देख रहे हैं यह योनि है जिसे हम वेजाइना कहते हैं। सबसे पहले बात करेंगे अंडाशय की। प्रत्येक मादा में एक जोड़ा अंडाशय होता है। ये उदर के निचले भाग में श्रोणी गुहा अर्थात पेल्विक कैविटी में दोनों ओर दाएं और बाएं एक एक स्थित होते हैं। प्रत्येक अंडाशय एक अंडाकार रचना होती है। प्रत्येक अंडाशय लगभग चार सेंटीमीटर लंबा, ढाई सेंटीमीटर चौड़ा और डेढ़ सेंटीमीटर मोटा होता है। अंडाशय पेरिटोनियम झिल्ली द्वारा उदर एब्डोमेन में सटा रहता है।
अंडाशय के भीतर अंडाणुओं का अंडजनन द्वारा निर्माण होता है। जैसा कि नाम से ही आप सो समझ पा रहे होंगे, अंडाशय अगर हम बोल रहे हैं तो यहाँ पर जो मनु नर है, मादा है, वह अपने अंड का निर्माण करती है, ओवम का निर्माण यहाँ पर होता है। अंडाशय का मुख्य कार्य अंडाणु अर्थात ओवम पैदा करना है। अंडाशय से दो हार्मोन ईस्ट्रोजन तथा प्रोजेस्टेरोन का स्राव होता है, जो कि ऋतुस्राव, माहवारी जिसे हम बोलते हैं, मेंस्ट्रुएशन को नियंत्रित करते हैं। महिला के शरीर में ओस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन दो बहुत मुख्य मेन हार्मोन्स हैं, जो कि इस किसी भी स्त्री को बहुत अधिक प्रभावित करते हैं। डिंब वाहिनियाँ, फेलोपियन ट्यूब्स। अंडवाहिनी या फेलोपियन नलिका जो हम बोलते हैं, इनकी संख्या दो होती हैं, जो गर्भाशय के ऊपरी भाग के दोनों बगल में रहती हैं। प्रत्येक फेलोपियन नलिका लगभग 10 सेंटीमीटर लंबी होती है। इस नलिका का एक सिरा गर्भाशय से संबंधित रहता है और दूसरा सिरा अंडाशय की ओर अंगुलियों के समान झालर बनाता है। इस रचना को हम फिम्ब्री कहते हैं। फेलोपियन नलिका से अंडाणु गर्भाशय में पहुंचता है। फेलोपियन नलिका का प्रमुख कार्य फिम्ब्री द्वारा अंडाणु को पकड़ना और गर्भाशय में पहुंचाना है। अब बात करते हैं गर्भाशय की। यह एक नाशपाती के समान रचना होती है जो श्रोणी गुहा पेल्विक कैविटी में स्थित होती है। यह सामान्यतः साढ़े सात सेंटीमीटर लंबा, पाँच सेंटीमीटर चौड़ा तथा साढ़े तीन सेंटीमीटर मोटा होता है। इससे ऊपर की तरफ दोनों ओर अर्थात दाएं और बाएं कोण पर अंडवाहिनियाँ खुलती हैं। इसका निचला भाग संकरा होता है जिसे ग्रीवा सर्विक्स कहते हैं। ग्रीवा आगे की ओर योनि में परिवर्तित हो जाता है और गर्भाशय का निचला छिद्र इसी में खुलता है। गर्भाशय की भित्ति के अंदर की ओर एक कोशिकीय स्तर होता है जिसे गर्भाशय अंतःस्तर एंडोमेट्रियम कहते हैं। गर्भाशय प्रमुख कार्य निषेचित अंडाणुओं को भ्रूण परिवर्धन हेतु उचित स्थान प्रदान करना है। अर्थात जो गर्भाशय है हमारा, वह जो आपका निषेचित फर्टिलाइज्ड ओवम है उसको एक उचित स्थान प्रदान करता है उसकी वृद्धि के लिए। योनि वेजाइना, यह एक नली के समान रचना होती है। यह लगभग साढ़े सात सेंटीमीटर लंबी होती है। यह बाहर के तल से गर्भाशय तक फैली रहती है। इसके सामने मूत्राशय तथा नीचे मलाशय रेक्टम स्थित होता है। योनि का एक सिरा मादा जनन छिद्र के रूप में बाहर खुलता है तथा दूसरा सिरा पीछे की ओर गर्भाशय ग्रीवा अर्थात सर्विक्स से जुड़ा रहता है। योनि के शरीर के बाहर खुलने वाले छिद्र की को योनि द्वार अर्थात वेजाइनल ओरिफिस कहते हैं। संभोग के समय शिश्न से वीर्य निकलकर योनि में गिरता है तथा योनि इसे गर्भाशय में पहुंचा देती है। महिला में मूत्रमार्ग तथा योनि अलग-अलग खुलते हैं। अब बात करते हैं पुरुष प्रजनन तंत्र की, मेल Reproductive System की।
मेल Reproductive System जो है इसका मुख्य कार्य जनन कोशिका उत्पन्न करना तथा उन्हें निषेचन फर्टिलाइजेशन के स्थान तक पहुंचाना है। इसके मुख्य अंग हैं वृषण एवं वृषण कोश, टेस्टिस एवं स्क्रोटल सैक, अधिवृषण एपिडिडिमिस, शुक्रवाहिका वास डिफरेंस, शुक्राशय सेमिनल वेसाइकल्स, प्रोस्टेट, मूत्रमार्ग और शिश्न। जैसा आप यहाँ चित्र में देख सकते हैं इन सभी स्ट्रक्चर्स को, वृषण एवं वृषण कोश जो नीचे आप ये देख रहे हैं, जो लटका हुआ भाग है वह वृषण और वृषण है और उसका जो जिसके अंदर वह कवरिंग के अंदर वो वृषण है उसको हम वृषण कोश बोलते हैं। उसी के साथ ये चौड़ा सा भाग जो शुरू हो रहा है वह अधिवृषण एपिडिडिमस है, जो कि शुरू होता हुआ नीचे ऊपर की तरफ शुक्रवाहिनी में बदल गया है और यह जो है आपका आगे जाता हुआ प्रोस्टेट ग्रंथि में जा रहा है और प्रोस्टेट ग्रंथि से ही यहाँ पर दो चीज़ निकल रही हैं, डक्ट्स निकल रही हैं जो कि पूरे मिलकर के मूत्र मार्ग को बनाती हैं और ये शिश्न में आकर के खुल रही हैं। प्रोस्टेट इसमें आप देख सकते हैं जो ऊपर आपको ब्लैडर के साथ नीचे की तरफ छोटा सा एक सुपारी जैसा भाग जो दिख रहा है वह आपका प्रोस्टेट है। इसके ऊपर आपका मूत्राशय है। सबसे पहले बात करते हैं वृषण एवं वृषण कोश की, टेस्टिस एंड स्क्रोटल सैक की। वृषण नर जन ग्रंथियां हैं जो अंडाकार होती हैं, इनकी संख्या दो होती हैं। वृषण नर में पाया जाने वाला प्राथमिक जनन अंग है। वृषण त्वचा की बनी एक थैली जैसी रचना में स्थित रहते हैं जो शरीर के बाहर लटकती रहती है, इसे वृषण कोश कहते हैं। क्योंकि जो हमारे शरीर में शुक्राणु बनते हैं उनको एक कम टेम्परेचर चाहिए होता है, तो इसलिए यह शरीर के बाहर जो रचना है, क्योंकि टेस्टिस में आप शुक्राणु बनते हैं तो वह शरीर से बाहर रहते हैं ताकि शरीर के तापमान से उन पे कोई प्रभाव ना पड़े। अधिवृषण एपिडिडिमस, यह एक छः मीटर लंबी कुंडलित नलिका होती है जो प्रत्येक वृषण के पीछे स्थित होती है। इसका एक छोर वृषण से जुड़ा रहता है तथा दूसरा छोर अधिवृषण से आगे बढ़कर शुक्रवाहिका वास डिफरेंस बनाता है। अधिवृषण शुक्राणुओं के प्रमुख संग्रह स्थान का कार्य करता है। यहाँ पे सर्वप्रथम आपके जो शुक्राणु हैं वो संग्रहित कलेक्ट कलेक्टिव होते हैं। इसके अतिरिक्त अधिवृषण में शुक्राणुओं का परिपक्वन अर्थात मैच्योरेशन भी होता है। शुक्रवाहिका वास डिफरेंस, यह एक पतली नलिका होती है। अधिवृषण से शुक्राणु शुक्रवाहिका में पहुंचते हैं। शुक्रवाहिका अधिवृषण को शुक्राशय सेमिनल वेसिकल से जोड़ती है। ये शुक्राणुओं को आगे की ओर बढ़ाने का कार्य करती है।
शुक्राशय, सेमिनल वेसिकल्स, यह एक जोड़ी पतली पेशीयुक्त भित्तियों वाली रचना होती है, अर्थात ये मस्कुलर स्ट्रक्चर रहता है। यह पालीयुक्त लॉब्ड रचनाएँ होती हैं। यह प्रोस्टेट ग्रंथियों के ऊपर स्थित रहता है। दोनों ओर के शुक्राशय मिलकर स्खलनीय वाहिनी इजैकुलेटरी डक्ट का निर्माण करते हैं। प्रोस्टेट, यह मूत्रमार्ग यूरेथ्रा से मूत्राशय तक संबंध रहता है। इसका आकार गोल सुपारी जैसा होता है। दोनों पुरस्थ ग्रंथियां संयुक्त होकर एक सामान्य पुरस्थ ग्रंथि का निर्माण करती हैं। जैसे हम देखते हैं कई बार बुजुर्गों में इसके आकार की वृद्धि हो जाती है, तो जिसके कारण उनका मूत्रमार्ग सिकुड़ जाता है, जिससे मूत्र त्याग करने में रुकावट की समस्या हो जाती है। इसके अलावा जो प्रोस्टेट है वह सेमिनल फ्लूइड जो आपका सीमेन होता है उसके भी फ्लूइड में अपना योगदान देता है। मूत्रमार्ग यूरेथ्रा तथा शिश्न पेनिस। मूत्रमार्ग यूरेथ्रा अर्थात मूत्राशय से प्रारंभ होकर शिश्न से गुजरकर उसके ऊपरी भाग में खुलता है, अर्थात शिश्न के ऊपरी भाग में मूत्रमार्ग खुलता है। शिश्न पुरुषों का संभोग करने वाला अंग होता है। शिश्न शुक्र सीमेन को शरीर से बाहर निकालकर मादा की योनि वेजाइना के भीतर तक पहुंचाता है। ये अभी हमने प्रजनन तंत्र के बारे में जाना कि प्रजनन तंत्र किन अंगों से बना है, उनका कार्य क्या है। आइए अब जानते हैं प्रजनन तंत्र से संबंधित सामान्य व्याधियों के बारे में, जो कि महिलाओं में और पुरुषों में अलग-अलग पाई जाती हैं। सबसे पहले जानते हैं महिलाओं में प्रजनन तंत्र से संबंधित क्या-क्या बीमारियां या क्या-क्या व्याधियां मिल सकती हैं। सबसे पहले है सफ़ेद पानी जाना। कई महिलाओं को शिकायत रहती है कि उन्हें पानी बहुत जाता है, तो यह भी प्रजनन तंत्र से संबंधित है कि सफ़ेद पानी जाना क्यों जा रहा है। कई बारी जब माहवारी के बीच में जब अंडा उत्सर्जन का टाइम होता है तब भी सफ़ेद पानी जाता है, जो कि एक नेचुरल या नॉर्मल फिनोमिना है, तो इसमें घबराना नहीं चाहिए। लेकिन यदि इसके अलावा सफ़ेद पानी बहुत जाता है, महिला को अपने दैनिक कार्य करने में दिक्कत होती है, तो यह एक समस्या है। इसे आपको तुरंत डॉक्टर के पास पेशेंट को भेजना चाहिए, दिखाना चाहिए, क्योंकि सफ़ेद पानी जाने के पीछे बच्चेदानी के मुंह का संक्रमण भी हो सकता है या कोई और अन्य इन्फेक्शन अंदर शरीर में हो सकता है, जिसकी वजह से सफ़ेद पानी जा रहा है। दूसरा है माहवारी के समय दर्द होना। माहवारी के समय यदि किसी महिला को दर्द होता है तो यह भी एक व्याधि के रूप में लेना चाहिए, क्योंकि इसमें हार्मोन्स की कमी के कारण हो सकता है, के कारण हो सकता है, या कोई हार्मोन तब्दीली हो रही है, या अंदर यूट्रस में, गर्भाशय में कोई परेशानी है, या योनि में कोई दिक्कत है तो जिसकी वजह से माहवारी में दर्द हो रहा है तो यह भी देखना चाहिए। माहवारी के समय रक्त का अधिक जाना, यह भी एक व्याधि है कि माहवारी के समय यदि अधिक रक्त जा रहा है जिसकी वजह से महिला में खून की कमी तक हो सकती है तो ये देखना चाहिए कि इसके पीछे कारण क्या है। कोई ग्रंथि जो हम बोलते हैं कि गांठ हो गई है गर्भाशय के अंदर जिसकी वजह से जा रहा है, या फिर कोई और अन्य परेशानी है जो हमने अभी बात करी, जाना था कि एंडोमेट्रियम होती है, उसकी कोई परेशानी है या बाहर अधिक हो गई है तो यह सब हमें देखना चाहिए कि माहवारी के समय अधिक रक्त जा रहा है तो क्यों जा रहा है, ये सब इसको हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए। जो महिला है उसको स्वास्थ्य कार्यकर्ता को बताना चाहिए कि अगर उसे कोई परेशानी है तो, और स्वास्थ्य कार्यकर्ता का दायित्व है कि वह उसे डॉक्टर के पास लेकर के जाए। या किसी महिला में माहवारी का समय पर ना आना, यह भी एक अपने आप में व्याधि है, क्योंकि माहवारी का अगर समय पर नहीं आती है तो महिला में कई परेशानियों का सामना वह कर सकती है। कई बार वज़न बढ़ना है, बेचैनी होना है, घबराहट होना है, तनाव होना, ये सब अन्य लक्षण इसमें मिल सकते हैं। तो इस समय हमें देखना चाहिए कि महिला को कोई ओवरी में जो उसका अंडाशय है उसमें कोई सिस्ट, कोई ग्रंथि तो रसोली तो नहीं हो गई है जिसकी वजह से माहवारी समय पर नहीं आ रही है। क्योंकि आजकल यह बहुत आम बीमारी हो गई है कि जो लड़कियां हैं या महिलाएं हैं उनमें हम पीसीओडी बोलते हैं कि आपका अंडाशय में ग्रंथ रसोली हो जाती है, तो जिसकी वजह से माहवारी समय पर नहीं आती है। इसके अलावा जननांगों में खुजली होना, यह भी एक समस्या रहती है मनुष्य महिलाओं में कि जिसके बारे में खुलकर नहीं बता पाती हैं। तो इसलिए अगर किसी महिला को कोई परेशानी होती है तो वह उसको तुरंत अपनी समस्याओं को बताए और उसका समाधान करे। या किसी महिला को संभोग करते समय दर्द महसूस होता है तो यह भी एक सामान्य व्याधि के रूप में उसको डॉक्टर के पास जाकर के दिखाना चाहिए। पुरुषों में देखें क्या-क्या व्याधियाँ हो सकती हैं। जल वृषण, हाइड्रोसील, कि टेस्टिस में पानी भर जाता है तो यह ज़्यादातर जो ग्रामीण इलाके हैं जहाँ पे साफ़ सफाई कम है, हाइजीन कम रहती है, वहाँ के इलाकों में देखने को मिलती है। हाइड्रोसील जो है यह पुरुषों में होती है, इसका भी उपचार संभव है, तो इसलिए इसको ज़्यादा बड़ा नहीं होने देना चाहिए। जैसे ही किसी को महसूस हो पुरुष में कि उसका जो टेस्टिस है, जो उसका वृषण है, जो अंडकोश, उसमें पानी भरना शुरू हो गया है, तो उसको तुरंत किसी डॉक्टर को जाकर के दिखाना चाहिए। यदि किसी पुरुष में शुक्राणुओं की संख्या में कमी है तो वह भी इसी इसमें आप इलाज कराने से वह ठीक हो सकता है। तो अगर ये कैसे पता चलेगा कि शुक्राणुओं की संख्या संख्या में कमी है? जब हम बात प्रजनन की कर रहे हैं, यदि किसी की कोई संतान उत्पन्न होने में नहीं हो रही है, शादी को बहुत लंबा टाइम हो गया है, तो नर और मादा दोनों की जांचें होती हैं। तो उसमें अगर पुरुष के जो सीमन फ्लूइड है उसमें शुक्राणुओं की संख्या का पता चलता है, यदि उस समय संख्या में कमी है तो वह भी देख इलाज के द्वारा संभव है। या कई मनुष्य पुरुषों में रहता है शुक्राणु बनते ही नहीं हैं, उनकी संख्या हमें पता ही नहीं चल रही है, उसमें जो सीमन है, जो वीर्य है, उसमें शुक्राणु आ ही नहीं रहे हैं। तो यह सब आपको इससे मदद मिलती है कि या तो कहीं बन ही नहीं रहे हैं या फिर बन रहे हैं। जो हमने मार्ग भी पढ़ा कि क्या-क्या मार्ग से वीर्य होकर जो शुक्राणु हैं वह गुजरते हैं, बीच में कहीं रुकावट है, तो यह सब हमें तभी संभव है जब हमें इसकी रचना के बारे में पता होगा। तो जब हमें पता होगा कि यह भी एक व्याधि है जिसको कि हमें इग्नोर नहीं करना है, डॉक्टर से तुरंत सहायता लेनी है और अपना इलाज कराना है। यौन संचारित रोग हैं, आज भी महिला पुरुष अपने यौन संचारित रोगों को डॉक्टर के साथ बताने में शर्म महसूस करते हैं, हिचकिचाते हैं, तो यह सब नहीं होना चाहिए। आ, हमने जो ये प्रजनन तंत्र के अंग पढ़े हैं, इनको पढ़ने के बाद आप थोड़ा सा स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते लोगों को अवेक करें, उनको जागरूक करें कि ये सारी चीज़ें घबराने शर्माने की नहीं है, इनको बताना चाहिए। क्योंकि यौन संचारित रोग जो हैं आजकल एक बड़ा रूप ले चुके हैं, तो उसमें एचआईवी जो हम बोलते हैं जिसकी वजह से एड्स होता है, तो वह है होने से बच जाएगा अगर हम पहले से ही इस चीज़ में अपनी जानकारी रखेंगे। तो एक अन्य पुरुषों में जो व्याधि मिल सकती है, लिंग अथवा अंडकोश में सूजन। यदि किसी में लिंग या अंडकोश में सूजन हो जाती है जिसकी वजह से बहुत दर्द उनको महसूस होता है, तो यह जो है आपको तुरंत डॉक्टर के पास दिखाना चाहिए। एक छठी बीमारी रहती है गदूद बढ़ना, जिसे आम भाषा में हम गदूद बोलते हैं, जो भी हमने पुरस्थ ग्रंथि पढ़ा था, प्रोस्टेट पढ़ा था, कि वह जब उम्र बढ़ती है तो उसमें बढ़ जाता है। लेकिन यह आजकल मिडल एज जो मध्य आयु के पुरुष हैं उनमें भी मिल रहा है। तो इसलिए गदूद बढ़ना की बीमारी को आ, कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हमें जानकारी रखनी है, क्या-क्या चीज़ों को बचाना है, कैसे इसका इलाज कराना है, क्योंकि यह जब बढ़ना शुरू होता है तब आप अगर इस पर ध्यान देंगे तो हम इसको ठीक कर सकते हैं। जब अगर ये ज़्यादा बढ़ जाता है तो वो उसको दवाइयों के माध्यम से ठीक करना मुश्किल रहता है। तो इसके आप लोगों को जागरूक करें, जिसको हम B P H benign prostate hypertrophy बोलते हैं। तो ये चीज़ें जो हैं आपको जानने की ज़रूरत है, ध्यान देने की ज़रूरत है। लोगों से बात करें, उनके, उनको इस चीज़ के बारे में जागरूक करें।
तो अभी हमने यहाँ पर प्रजनन तंत्र के बारे में पढ़ा कि किस प्रकार प्रजनन तंत्र में स्त्री और पुरुष दोनों में क्या क्या अंग पाए जाते हैं, उनके क्या क्या कार्य हैं और कहाँ कहाँ उनके स्थान हैं। तो इससे आप आगे उनको मदद कर सकते हैं जो हमारे समाज में एक भ्रांति है कि जो प्रजनन तंत्र के बारे में नहीं बात करते हैं, हिचकिचाते हैं, यदि उन्हें कोई समाधान चाहिए होता है या उन्हें कोई परेशानी होती है तो वह अश्लील साहित्य या वीडियो देख कर के अपना भ्रम मिटाते हैं, लेकिन वे भ्रम मिटाते नहीं हैं, बल्कि भ्रम और ज़्यादा पैदा करते हैं, जिसकी वजह से उनके जो पारिवारिक जीवन है या जो उनका शादीशुदा जीवन होता है उसमें बहुत सारी दिक्कतें आ जाती हैं। तो उन सब चीज़ों को हटाने के लिए, उन लोगों को जागरूक करने के लिए आपको इस प्रजनन तंत्र की जो जानकारी है होना बहुत आवश्यक है। तो आशा करते हैं कि यह आपके लिए लाभदायक हुआ होगा। इसी के साथ धन्यवाद।